तो यार पंद्रह दिन के आसपास का टाइम बचा हुआ है JEE main अप्रैल सेशन का आने का, और काफ़ी ज़्यादा टेंशन में हो गया यार तुम लोग कि यार इतने कम टाइम के अंदर कैसे हम पूरा सिलेबस कवर करेंगे या क्या पढ़ना चाहिए इस आ, कम से कम टाइम के अंदर कि ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स आ सके। तो यार बिना देरी वीडियो को चालू करता हूँ। तो यार वीडियो चालू करूँ उससे पहले कुछ प्री रिक्वेस्ट है इस वीडियो के, जिससे आप इससे इस वीडियो से मैक्सिमम आउटपुट निकाल सकते हो। तो पहला क्या है, पहला तो यही है कि आपको इस समय कोई भी नया चैप्टर नहीं पढ़ना। ये जो वीडियो है ये एक रिवीजन रिवीजन स्ट्रेटजी होती है, नए चैप्टर पढ़ने के लिए नहीं होता लास्ट के फिफ्टीन डेज़ के अंदर। दूसरा चीज़ ये है कि आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही करोगे, और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आप दो हज़ार उन्नीस से लेकर दो हज़ार चौबीस तक का कर सकते हो, जो आपका जनवरी सेशन का गया है उसका भी आप क्वेश्चन लोगे और करोगे ढंग से। ती-, तीसरी चीज़, आपको जो पूरा का पूरा अपना टाइम है वो दो स्लॉट्स में डिवाइड करने होंगे। पहली चीज़ तो ये है कि ये लास्ट फिफ्टीन डेज़ के अंदर मैं ये मान के चलूँगा कि आप दस से बारह घंटे पढ़ोगे। तो अगर मान लो कोई दस घंटे पढ़ रहा है तो दो स्लॉट में बांटना, तो एक सात घंटे और एक तीन घंटे। मैथ्स आप रेगुलर करोगे तो वो जो तीन घंटे वाला स्लॉट है उसमें मैथमेटिक्स रहेगी। सात घंटे में चाहे आप फिजिक्स करो या केमिस्ट्री करो, एक एक वीक आपको उसको डिवाइड करना है अपने हिसाब से। और जो लोग बारह घंटे दे रहे हैं उनका ये हो जाएगा आठ और चार घंटे, ठीक है। तो अब हम लोग स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो यार सबसे पहले यार मैथ्स की बात करते हैं। बेसिकली मैथ्स में काफ़ी डर लगता है कि भैया क्वेश्चंस नहीं हो रहे, आ, हमें भैया कुछ आ नहीं रहा मैथ्स के अंदर, यार टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। पहली चीज़, जो चीज़ नहीं आ रही, जो तुम्हारा स्ट्रॉन्ग पॉइंट है ही नहीं, उसको छोड़ दो। लिटरली बोल रहा हूँ, उसको छोड़ दो, उसको करने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन मैथ्स तो भी करनी है, तो मैथ्स के अंदर उन चैप्टर्स को करो जहाँ से वेटेज ज़्यादा हो और थोड़ा सा ईजी भी रहे। एंड दूसरा, जो चैप्टर्स तुमको आते हैं मैथ्स में वो वो कर सकते हैं, और जिनको आ, क्या कहते हैं चैप्टर नए करने भी है तो इस समय क्या कहते हैं सिर्फ एक या दो ही नए चैप्टर करेंगे, उससे ज़्यादा नहीं करेंगे। रिवीजन आपको मैथ्स के अंदर क्या क्या करना है, क्योंकि मैथ्स की ये जो सात टॉपिक मैं आपको बताने जा रहा हूँ वहाँ से आपका अप्रॉक्सीमेटली दस से बारह क्वेश्चन के आसपास बन जाता है। जैसे वेक्टर की अगर मैं बात करूँ तो वेक्टर से दो क्वेश्चन लास्ट यानी इस साल जो सेशन में हुआ था तो मिनिमम दो क्वेश्चन हर शिफ्ट में देखे गए थे। थ्री से दो से तीन क्वेश्चन आ जाते हैं। सीक्वेंस एंड सीरीज से एक से दो क्वेश्चन आते ही हैं। मैट्रिक्स एंड डिटरमिनेंट की बात करूँ तो दो क्वेश्चन आपको दिखेंगे, ईजी सा टॉपिक है, क्लास ट्वेल्थ के ही सारे टॉपिक से ज़्यादातर, ठीक है। इंटीग्रेशन और इंटीग्रेशन में भी इनडेफिनाइट इंटीग्रेशन ही बोल रहा हूँ, डेफिनाइट इंटीग्रेशन बोल रहा हूँ, उससे दो क्वेश्चन तुम्हें देखने के लिए मिलेंगे। डिफरेंशियल इक्वेशन से दो क्वेश्चन देखने के लिए मिलेंगे। एओडी एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव जो है उससे भी आपको दो से तीन क्वेश्चन देखने के लिए मिल सकते हैं। तो ये इस सेशन के हिसाब से जो पिछला सेशन गया था जनवरी का, उसके हिसाब से काफ़ी इंपॉर्टेंट रह जाता है, और ये ऑलरेडी इस टाइप से ही पैटर्न फॉलो करता हुआ है, तो इसको ढंग से करके जाना मैथ्स को, ठीक है। फिर यार फिजिक्स की बात करते हैं। फिजिक्स में पाँच छः टॉपिक्स ऐसे हैं जहाँ से आपके अप्रॉक्सीमेटली अठारह से उन्नीस क्वेश्चन आते हैं। तो यार मैं पूरा एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म एक पूरा एक टॉपिक मान के चलूँगा जिसमें जितने भी आपके चैप्टर्स हैं, चाहे आपका वो ई एम आई हो, ए सी हो, आ, क्या कहते हैं मैग्नेटिज्म चैप्टर हो, करंट इलेक्ट्रिसिटी हो, सब मैंने उसमें डाल दिया है। बेसिकली हर साल ये देखा जाता है कि यहाँ से पच्चीस परसेंट से लेकर तीस परसेंट का वेटेज हर साल रहा है। अगर आप दो हज़ार अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस कितने भी पेपर देख लो, यहाँ पे आपको इतने का वेटेज दिखेगा ट्वेंटी फाइव से थर्टी परसेंट का। इस साल भी अगर मैं देखूँ तो नौ से दस क्वेश्चन हमें देखने के लिए मिले थे इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म के अंदर, ठीक है। थर्मोडायनेमिक्स के अंदर आपको दो से तीन क्वेश्चन आ जाते हैं, तो थर्मोडायनेमिक्स को मेक श्योर कि आप करके जाओ।
मॉडर्न फिजिक्स, मॉडर्न फिजिक्स के अंदर मैंने सेमीकंडक्टर को भी जो, जोड़ा है और ई एम एंड वेव्स को भी जोड़ रहा हूँ, ठीक है। तो मॉडर्न फिजिक्स के अंदर आपको तीन से चार क्वेश्चन देखने के लिए मिलेंगे, चार क्वेश्चन के आसपास। फिर आता है आपका क्या कहते हैं मैकेनिक्स के कुछ क्वेश्चन, क्योंकि मैकेनिक्स क्या है वो भी काफ़ी पूछा जाता है, तो जिसमें सबसे ज़्यादा जो चैप्टर पूछे जाते हैं वो है kinematics, work power energy, laws of motion, gravitation, unit. In chapter से ही पाँच से छः क्वेश्चन आते हैं। मैंने रोटेशन को नहीं लिया बिकॉज रोटेशन कई बच्चों का uh, नहीं होता है ढंग से प्रिपेयर, लेकिन अगर आपका प्रिपेयर है तो आप रोटेशन को भी जोड़ सकते हो, तो उसमें आप एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन ऐड कर सकते हो कि आपका और हो जाएंगे। लेकिन अगर आपको रोटेशन नहीं आता है तो इन आखिरी दिनों में ना यार रोटेशन करने मत बैठना, जो चैप्टर्स आते हैं वही करो, उसी में सही है। तो भैया ऑप्टिक्स कहाँ गया यार, ऑप्टिक्स कई लोगों का सही से क्लियर नहीं रहता, इसलिए मैंने इसमें नहीं डाला है। बाकी अगर आपका ऑप्टिक्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग है तो आप ऑप्टिक्स करके जाइए, तीन क्वेश्चन वहाँ से भी दिखते हैं। फिर यार बात करते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ का, जिसका सिलेबस भी काफ़ी ज़्यादा होगा, उसका नाम है केमिस्ट्री। तो केमिस्ट्री की अगर बात करूँ तो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री से भी आपको काफ़ी देखने के लिए मिला है। और एक चीज़ मैं बता दूँ, इस साल N C E R T based चीज़ें काफ़ी ज़्यादा देखने के लिए मिली है। एंड केमिस्ट्री के लिए ऑर्गेनिक काफ़ी ढंग से करके जाना। सबसे पहले मैं एमीन्स की बात करूँ तो एमीन्स के अंदर एक क्वेश्चन आता ही आता है। कार्बो कार्बोक्सिलिक एसिड एंड कीटोन से मैक्सिमम दो क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेंगे, aldehyde and ketones and carboxylic से। जीओसी और हाइड्रोकार्बन दो से तीन क्वेश्चन देखने के लिए आपको मिल सकते हैं, जीओसी एंड हाइड्रोकार्बन दोनों को मिला के। और जीओसी में एक और चीज़ मैं बताना चाहूँगा, जैसे लोग आइसोमेरिज्म में ज़्यादा फोकस रहते हैं, तो यार आइसोमेरिज्म थोड़ा कम करके जाओ तो चलेगा। मोस्टली आपको जो करना है जीओसी के अंदर जो स्टेबिलिटी वाले क्वेश्चंस होते हैं, आप प्रीवियस ईयर देखोगे आपको एक आइडिया आ जाएगा, स्टेबिलिटी वाले क्वेश्चंस हो गए उसको करके जाओ, नॉमेनक्लेचर है वो सब करके जाओ, ठीक है, वो ज़्यादा पूछे जाते हैं। पीरियोडिक प्रॉपर्टीज़ की बात करते हैं, एक मार्क्स का आएगा। पीरियोडिक प्रॉपर्टीज़ में क्वेश्चंस ना उसी टाइप से रिपीट कर रहे हैं, बस पैटर्न थोड़ा सा चेंज कर रहे हैं, ठीक है। जैसे एनाइजेशन एनर्जी या एटॉमिक रेडियाई किसका ज़्यादा है, तो मेक श्योर कि आप उसको करके जाइए। और आजकल आईयूपैक पिछले तीन साल से ये ट्रेंड देखा जा रहा है कि आईयूपैक के भी क्वेश्चंस आ जाते हैं इसके अंदर, जो पीरियोडिक प्रॉपर्टीज़ का है, जो सौ से ऊपर वाला दस मिनट का टॉपिक है, पढ़ लेना ढंग से, ठीक है। फिर अब बात करते हैं कोऑर्डिनेशन कंपाउंड की, दो से तीन क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेगा। डी एंड एफ ब्लॉक उसी के साथ आपको करना है, एक से दो क्वेश्चन आपको दिख जाएंगे। केमिकल बॉन्डिंग से भी एक से दो क्वेश्चन दिख जाएंगे, ठीक है। थर्मोडायनेमिक्स आपको दो क्वेश्चन तो दिखेंगे दिखेंगे, तो थर्मोडायनेमिक्स ढंग से करके जाना। बायोमोलिक्यूल से एक क्वेश्चन, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से एक क्वेश्चन जरूर आ जाएगा। अल्कोहल, फिनॉल एंड ईथर, इससे दो क्वेश्चन आपको मिनिमम देखने के लिए मिल जाते हैं, तो आप इसको जरूर करके जाएंगे इन चैप्टर्स को जो मैंने अभी बताए हैं बारह चैप्टर्स के आसपास, ठीक है। ये चैप्टर आपको शॉर्ट शॉर्ट करके जाने हैं फॉर केमिस्ट्री। अगर आप ये जितने टॉपिक्स मैंने भी आपको बताए हैं, अगर आप वो सिर्फ वो करके जा रहे हैं तो अप्रॉक्सीमेटली आप 45 से 48 क्वेश्चंस ढंग से कवर कर पाएंगे एंड इट्स अप्रॉक्सीमेटली 180 मार्क्स बन जाते हैं, ठीक है। तो ये 180 मार्क्स अगेन शिफ्ट पे डिपेंड करेगा इस बार, क्योंकि अगर ज़्यादा ईजी शिफ्ट है तो हमने ऑलरेडी देख रखा है कि 180 मार्क्स पे कितने परसेंटाइल बनने वाले हैं, 96, 97 भी नहीं बनते, ठीक है। और वही अगर आप टफ शिफ्ट में हार्ड शिफ्ट आपका आया था तो आपके 130 में ही आपके 96, 97 परसेंटाइल बैठ रहे थे इस साल। तो मेक श्योर कि अगर आपको दिख रहा है कि पेपर ज़्यादा ईजी है आप लोगों के लिए, तो थोड़ा सा क्वेश्चन को ज़्यादा अटैम्प्ट करने की कोशिश करना, लेकिन ज़्यादा क्वेश्चन अटैम्प्ट करने के चक्कर में नेगेटिव मत करना, ठीक है। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, और कोई भी डाउट है इससे रिलेटेड तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं।